नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारे कलब है और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान यूज एन टिप्स देखे इस बात में आप दो रायन नहीं है कि दक्षिन एशा में भारत एक प्रभुतव साली सक्ति के रूप में स्थापित हो रहा है ऐसे में भारत के सामने जिसने आखे उपर करने की हमाकत की उसका एहसास नेपाल को जरूर कर लेना चाहिए बंगलादेश की पूर पेम से कसी ना भी एक वक्त पाकिस्तान की गोद में बैटकर भारत से पंगा ले बैठी थी अंजाम क्या हुआ जग जाईर है मालदीव की पूरवर्त गयूम सरकार भी चीन के सामने नत्मस तक हुई तो आज मालदीव में गयूम का नाम लेवा तक नहीं है अब नेपाल में चीनी धोती चाप ओली पिछवाड़ा जितना उपर नीचे गिरा रहा है वैपरा काश्टा को लांग गया है जादा दिनों तक नेपाल में उसका मूसल संद भी संद नहीं चलने वाला है यानि बकरे की मा के खेर मनाने के दिन बीच चुके हैं इसलिए धोती चाप का मैदान साथ होना लगबग तै है वैसे भी केपी सरमा उली उस खर्पतवार की तरह है जो नेपाल की जमीन को तो बंजर करी रहा है नेपालियों को चीन की गुलामी की दलदल में भी धकेल रहा है बामदेव गोतम ने इसारा किया है कि उली को चीन से मोटी रकम मिल रही है अगर उन्हें अपनी सत्ता खोती हुई दिखती है तो वैं नेपाल छोड़ कर भाग सकते हैं मगर दिक्कत यह है कि जब तक इस धोती चात के भागने का वक्त आएगा तब तक नेपाल पूरी तरह चाइना की कट पुतली बन चुका हुगा नेपाल कम्मिनिश्ट पार्टी के जादे तर नेता ओली की योजना को समझ चुके हैं इसलिए उन्हों ने ओली पर इस्थिपय का दबाब बढ़ा दिया है अब सवाल भारस्य सम्मदों का नहीं है बलकि नेपाल की असमिता का है उसी असमिता को ओली चीन को गिर्वी रखने की ओर बढ़ रहे हैं यानि जो नेपाली आज चीन का नाम पर उचल रहे हैं उन्हें पता भी नहीं चलेगा की उनके पैरों की नीचे की जमिन चीन की हो चुकी है सत्ता सवालों के जबाब देनी की ताकत खो चुकी होगी और नेपाल में ओली कनफ्यूजन की दुकानी स्थापित करके चले गए होंगे आज जिस लोक तंतर की आड में नेपाल भारत को आखे दिखा रहा है वे भारत की ही देन है 1950 में बारत नेपाल की व्यापार और वानिजिक संदी और सांतियों मित्रता की संदी की मतलती नेपालिया तक पहुचा है नेपाल के नागरिकों को भारत में बेजोर सुइधाएं मिली हुई है एक उसी तोर पर उन्हें भारतिय नागरी को जैसा दर्जा प्राप्त है जबकि चीन से ऐसा इन्हें कभी भी नहीं मिल पाएगा नेपाल के अंतराष्ट एव्यपार का दोतिय आई व्यपार भारत से ही होता है वही चीन के साथ एव्यपार दस फीजदी भी नहीं है प्रस्तावित है यह भारत की बदोलत है जो दो दिन पूर नेपाल गरीब देशों की सूची से निकला है इसमें चीन का कोई भी योगदान नहीं है चीन तो बहती गंगा में हाथ दोने नेपाल में आया है जब नेपाल ऐसाय और भुका मर रहा था चीन उसे पूछने भी नहीं आया था नेपाल यह को इसमरण नहीं होगा कि नेपाल में भुकम की तरासदी में भारत ने एक मिलियन अमरी की डोलर की मदद की थी चीन से क्या मिला यह खुदूने तलासने की जरूरत है नेपाल और चीन के अंतराष्ट सीमा 1414 किलिमेटर लंबी है नेपाल अपनी सीमाओंगी चीन से रक्सा कर पाएगा अभी यह मुश्किली लगता है भारत के बिना नेपाल चीन के समक्स सुन्या है हालकि नेपाल का चिरित्र खाकर मुकर जाने जैसा है इस हिमाली मुल्क की भारस से दगबाजी 2005 में देखने को मिली थी नेपाली नेरेश ज्यानेंदर ने चीन को सार्क में साबिल करने का समर्थन कर दिया था हालकि नेपाल की एकोशिस पूरी तरह सपल साबित हुई नरेश ग्यानेंदर की चीनी चाटू करता को भारत पूरी तरह समझ चुका था आज ग्यानेंदर का इतियास क्या है नेपाल को पता कर लेना चाहिए नेपाल में महगाई चीस तरह से कीरतिमान बना रही है और यहां राजनेतिक उधल पुधल मची हुई है इसकी वास्त्य की जिम्मेदार ओली की भारत विरोधी नीतिया है ओली ने नेपाल को आग की बटी में जोक दिया है मोटे सूध पर चीन से लिया गया कर्ज भोले नेपालियों को आखंट तक दुबो रहा है हलत यह की नेपाल की सब्ता में चीन का अस्तक से बढ़ गया है जो कहीं नेपाल के लोक तंतर के लिए गंबीर खत्रा है लासा से काट मंडू के नाम पर बीजिंग ओली एक दूसरे के पूरक बन गए है अब अगर नेपाल यह सोसता है की चीन से उसका गठ बंदर भारत को चिड़ाने के लिए है तो उन्हें पाकिस्तान से सबग लेने की जुरूत है भारत को चिड़ाने के चक्कर में इस मदरसा मूलक में आज पूरी तरह चीन की आंडी चड़ चुकी है हलत यह की यागे तैमन छापों को नमाज परदे तक की जाजत नहीं है चाइनीज इनकी बेटियों को चाइना के रेड लाइट एरिया में खपा रहे हैं मुल्लाव की तस्रीपे लाल की जा रही है यह तब है जबकि पाक के टोपी बाज खुद को ज़्यादा सूर्थे मानते हैं नेपाली तो वैसे भी सीदे लोग होते हैं भारत के लिए भाई समाने पर चीन भाई बनाने नहीं घुसा है वै ओली का दामाद बनकर नेपाल में बैठने जा रहा है फिर जहां चीन गुस्ता है वहां आवाज पूरी तरे दबा दी जाती है लोगतंतर जैसा कोई स्तंब एक सूपन बन जाता है खुद होंकोंग और चीन इसका उधारन है ओली जैसी जोली सदेव अपना हिस्सा बटोरती है अच्छा नेता सभी प्रोशे से वैबारी ग्रिष्ट बना कर चलता है नेपाल अभी इस लैक नहीं हुआ कि वैभरत जैसे मित्र देश से पंगा ले सके इसलिए भरत यह कभी नहीं चाहेगा कि नेपाल की हालत पाकिस्तान जैसी हो जाए सद्यों से भरत नेपाल के भाईजे से रिष्टे रहे है एक धोती चाम पुड़ाओ की मैत्र काक्सा उन्हें इतनी आसानी से छिन भी नहीं कर सकती है इसलिए ओली की डोली ज्यादा देर माईके में नहीं रह सकती इसे सुसराल हर आल में ही जाना होगा सुसराल कहा है आज यह सभी को पता लग चुका है इसी के साथ अनुमती दोस्तो जै जवान जै किसान जै हिंद वंदमात्रम